हेलो फ्रेंड आपके लिए हैं यह बहुत ही प्यारा सा डिजाइन कार्डी गन में जैकेट में आप इसको डालेंगे बहुत ही प्यारा लगेगा आप चाहें तो इसका खाली बॉर्डर भी बना सकते हैं और चाहें तो इसको पूरे स्वेटर में अप्लाई कर सकते हैं बहुत तो आपका डिजाइन बिल्कुल सेट हो जाएगा सही से आप जब भी अपने प्रोजेक्ट में इसको अप्लाई करेंगे तो इसी तरह से करेंगे आप 16-16 फंदों के मल्टीपल से लिजिए और उसमें तीन फंदे आप और एड कर लिजिए तो इसको बनांगे या बारा सलाई होगा यह डिजाइन है बारा सलाईयों में डिजाइन बनकर कंप्लीट हो जाता है बहुत ही असान है इसको बनाना आइए देखते हैं कैसे बनाते और अगर अभी तक आप हमारे चैनल पर नए है तो प्ली जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजे लाइक कीजे और आये देखते देख हमने आपको बताने के लिए 35 पंदे लिए है लिए लिए 16 और 16 प्last करेंगे 32 थरहा है थीन पंदे करेंगे 35 पंदें सिधी साइट से में इसको प्सक्राइब हो जाए द livelihood पर्सक्राइब सब्सक्राइब प्लस करेंगे तो 32 थरह थीत होगा है तो 35 पंदे है इसको जो एक्स्ट्रा रखते है वह वाला अब हम इस डिजाइन का पैटर्ण यहां से स्टार्ट करेंगे एक फंद रहें जाली बनाएंगे तो इस सीधे फंदे को बनेंगे तो यहां जाली बन जाएगी इस तरह से देखे जाली का फंद यहां जास्रार्ट जाली बने जास्रार जास्रार रहेंगे यहां जाली अबसंद फिर अपनी तरफ दो फंद आगे बनाएंगे दो फंद उल्टे तरफ दागा पीछे करेंगे फिर इग पंद सीधा तरफ दो फंद उल्टे गुआ है निंट्री पेट दूरे यह हैं मुन फंदए पिवन कर दोफना हुं फंदे मुन ayam green कर दोताइं, इस तरह से । 2 टीन फंदों को पीछे से लेते हुए पूं दें, है कि इस तरह से तीन का फंदा तीन का हमने एक फंदा बना दिया ताग आपनी तरह फिर से दो फंदे उल्टे कि एक पंदा सीधा कि फिर दो फंदे उल्टे पिर एक फंदा सीधा अब जाली बनाएंगे ताग अपनी तरफ करेंगे और एक फंदा यह जो जाली गाय फंदा तो इस तरह से हमारे की इस तरह से दिजाइन हो गया देखे एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ तो इस पैटर ना आपको पूरी सलाई में रिपीट करना है फिर से हमें एक फंदा सीधा बुनेंगे तो इस तरह से फिर में जाली भी बन जाती है और सीधा फंदा एक बुन गया हमारा अब हम फिर से जाली बनाएंगे दूसरी पैटर्न के लिए फंदा सीधा बुना और एक जाली बन गया हमारी फिर से हम दो फंदे उल्टे बनाए कि फिर एक फंदा सीधा कि नहीं अब हम तीन फंदों का एक फंदा बनाएंगे कि आप इस तरह से भी इसको गुमा सकते हैं इस तरह से फंदा लिया वापस इस सलाई में डालेंगे कि तीन फंदों का हम एक फंदा बनाएंगे यह पहली बार है इसके थोड़ा सा टाइट है बाद में इतना टाइट नहीं होता है फिर से दो फंदे उल्टे बनाएंगे कि एक फंदा सीधा कि दो फंदे उल्टे कि एक फंदा सीधा फिर जाली बनाएंगे तो दागा अपनी तरफ करेंगे और इस फंदा सीधा बुनते हुए लेंगे लास्ट का फंदा इसको भी हम सीधा बुनेंगे इस कि उल्टी साइट से पहला पंदा में ऐसी उतार लिए बेना बुने आप चाहत बुन लीजिए एक और फंदा फंदा बुनेंगे इस को भी हम उल्टा बुनेंगे पर था पीछे करेंगे दो वन्हें सीधे बनाएंगे कि एक फंदा उल्टा लिहीं है है फिर दोफंदे सीधे कि पर रόल लोड़ा तो वहीरीद पर नाउलटा तो दोफंदे सीधे कर से एक फंदा उल्टा ए eyeballs on a s reading जाली है इसको भी उल्पा बुनेंगे इतना ही पैटर्न में पूरी सलाय में रिपीट करना है है मतनी गोजेवे टीनमे उल्पनाद मुनेंगे थी आलगे हा Benito Si Dれ 3 फंदे उल्टे बन गए दो फंदे सीधे बनाएंगे दागा अपनी तरह एक फंदा उल्टा भगा पीछे गरेंगे दो फंदे हम सीधे बनाएंगे भागा अपनी तरह एक फंदा उल्टा तो फंदे सीधे एक फंदा उल्टा तो फंदे सीधे फिर लाष्ट के बच्चेए हमें उल्टे ही बना लेने हैं चारों फंदे तीसरी सलाई है सीधी तरफ से पहले हमने दो फंदे सीधे बनाये थे इस बार हम तीन फंदे सीधे बनाएंगे पहले हम यह तीन पंडिसी बनाने के बाद जाली बनाएंगे तौह पनी तरफ करेंगे करेंगे कि यह अमारे सीधा जय्री बनेगे तो देसे में जाली बना शीदे खाल के लिधन लिया अपनीतर दो वंदे उल्टे त है पीशे करेंगे एक फंदा सीधा फिर दाग आप इपनी तरफ और एक फंदी हम उल्टा बनेंगे तामा प्हे cah reka करेंगे अब He you are that you have a time और भरमने हर अ कि आपनी तरफ से हम भूय पर तीन पंदों का एक पंदा इस तरह से उयह की आपक तो और तीन हडातर को हम एक साथ कि निए यहां व्र के गांधा डिया थागा पीछे यह पंदा सीधा फिर अपनी तरफ में दो फंदे उल्टे बना लिए और यह फंदा सीधा बनाएंगे अब देखे फुर से एक हमाना सीधा बनाने के बाद पर जाली जाली बनाईगे हम तरफ करके पर सीधा बूनते हुए आगे बाला पंदा लेंगे तो जाली बन जाएगे देखिए पहले मारा यहां पे एक फंदा दा अब मारे यहां पे तीन फंद हो गए तीन फंदे पीछ में सीधे ुऊ हिया हुआ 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 तरही छानली दागं तरही दो भाजम टो पंदे दागं पीछे करेंगे। म्या किछे अश्य कुछे प्री दागं में कुछे तरही हैं ठीज पंदे ऊहिए फंद बनाया है। फिर से हम फंदों को घुमाएंगे बापस सलाई में करेंगे और तीन फंदों का एक फंदा बनाएंगे इस तरह से दागा अपनी तरफ एक फंदा उल्टा दागा पीछे करेंगे फिर एक फंदा सीधा तागा अपनी तरफ करेंगे दो फंदे उल्टे बनाएंगे तागा पीछे करेंगे एक फंदा सीधा बनाएंगे और देखी सीधा बनाने के बाद में इस पर जाली फिर बनाएंगे उल्टी साइट से जैसे हैं हमें वैसे ही बनना है जाली बनना है उसको भी घुटा ही बनना है तो हमने इस तरह से पांच फंदे बना लिए तागा पीछे करेंगे दो फंदे सीधे एक फंदा उल्टा एक फंदा सीधा इस तरह से प्र एक फंदा उल्टा फिर दो फंदे सीधे एक फंदा सीधा एक पंद उल्टा, फिर तो फंदे सीदे, ताग अपनी दरब, अभी जाली वाला फंद, एक पंदा हमने उल्टा बुन लिया, फिर जाली वाला है, इसको भी उल्टा बुनेंगे हम, और बीच में हमारे हैं, एक तुज, तीन, चार, पाच फंदे, इनको हम उल्टा कि दो किसी साथ हमारे एल्टे हो गई यह घगी एक पंदा उल्टा फ़िर एक पंदा सीधा एक पंदा सीधा फिर एक पंदा उल्टा दो फंदे सीधे एक पन्दा लपाज़त, एक पंदे प्रण बचे हुए सारे फंदे फिर हम उल्टे भuse 2 इन 0,4 5 वार्णे बंच पर 5 फंदे नहीं इए 2 3 4 5 कि ए terre के नहीं सीधी साइड से परिए दोजे में से छार फंदे हैं सीधे बनेंगे उसके बाद में जाली बनाइंगे ये 3 4 चार चार पंदे सीधे बुनने के बाद सीधव फंदा बुनने तो हम यह जाली बन जाई है हमारी है हम चुबर दागा पनी तरफ अब है। 630 एक से सीधा फिर ताग अपनी तरफ अब हम फिर से तागा पीछे करेंगे और तीन फंदों का एक फंदा बनाएंगे तो देखे हमारा यह जाली पर बढ़ जाता है वही हमारा यह सेंटर में बीच में हम फंदा एक इदर से दोनों तरफ से कम कर देते हैं तो पंदे उल्टे से फंदा सीधा फिर इसके बाद हम जाली बनाएंगे तो दाग अपनी तरफ करेंगे और आगे पंदा सीधा भुनेंगे तो यह जाली बन जाइए बीच में हमारे हम ने हैं चाहर एक निए बुन लिया पाँस थे तो यह पांच फंदे माई सीधे बुनेंगे पांच पंदे सीधे बुनने के बाद जाली बनाएंगे फिर से इस तरह से धागा पी तरफ करके शीधा फंदे बुनते हुए लेंगे जाली बन जाएगे दौसे करेंगे दागा पीछे करेंगे एक फंदा सीधा फर पीछे हिए रहेंगा फिर से हम इनकों करते हुए इस तरह से तीन फंदों का एक फंदा बनाएंगे हम एक फंदा सीधा बुनेंगे हूं 2 ऊल्टे बनाएंगे दागा पीछे गरेंगे एक पंदा सीधा फे जाली बनाएंगे अपनी तरफ करते वह सीधा फंदा बनेंगे और जाली बन जाएगे हमारी । तो एक और तीन यह बचे हुए देनी चार कंदे हमारे सीधे swing जाएंगे, उल्टी साइट से, जो जैसा है, उसको बैसा ही बुनना है, उल्टे बना लिए, दागा पीछे करेंगे, दो फंदे सीधे, दागा अपनी तरफ, तीन फंदे उल्टे, दागा पीछे करेंगे, फिर दो फंदे सीधे, दागा अपनी तरफ, यहां पर एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नौ, अब हमारे दोनो डिजाइन के बीच में, नौ फंदे सीधे हो गए हैं, दागा पीछे करेंगे, दो फंदे सीधे, दागा अपनी तरफ, तीन फंदे उल्टे, दागा पीछे करेंगे, दो फंदे सीधे बुनेंगे, दागा अपनी तरफ, बचे हुए फंदे हमारे सब, उल्टे बनाएंगे, दो, तीन, चार, पांच, छे, कि आटएंपक अपनी तरफ के लिए ABOUT दी फंदे अपन फंदे, कि cautious हैं, चार, गाधा फंदे सीधे बुनेंगे, जाली तरहेंगे, दो, तरफ करेंगे जाली बनाने के लिए और एक फंदा में सीधा बनेंगे जाली बन जाएगी दो फंदे उल्टे बनाएंगे फिर तागा पीछे करेंगे और तीन फंदों का एक फंदा बनाएंगे तीन फंदों का एक फंदा दागा पी तरफ दो फंदे उल्टे बनाएंगे दागा पीछे करेंगे एक फंदा सीधा बनाएंगे दाग आपनी तरफ जाली बनाने के लिए इस तरह से लेंगे जाली बनाने के लिए एक पंदा बुल लिया हमने अब हमारे बीच में है छे फंदे और हमें सीधे बुनने नहीं साथ फंदे मारे सीधे हैं देखें दो चार दो छेर एक साथ फंदे सीधे बनाने के लिए जाली बनाएंगे इस तरह से एक पंदा सीधा बुनते हुए जाली बनाएंगे दागा अपनी तरफ दो फंदे उल्टे अब हम तीन फंदों का एक बनाएंगे हर बार हम जहां पर सेंटर में फंदा घटाते हैं हमें वहीं पर घटाना है तीन फंदों का एक फंदा बना दिया दागा अपनी तरफ दो फंदे उल्टे दागा पीछे करेंगे एक पंदा सी सीधा बुनते हुए जाली बनें, चार फंदे और हमारे इनकों भी सीधा बुनेंगे, तो पांच फंदे हमारे सीधे बुन गए यहां पर, उल्टी साइट से, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, साथ फंदे हमने उल्टे बना लिये, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ तागा पीछे करेंगे, दो फंदे सीधे बनाएंगे, तागा अपनी तरफ एक पंदा उल्टा, तागा पीछे, दो फंदे सीधे, अब हम यहाँ पर 11 फंदे हैं हमारे इनको हम उल्टा बनेंगे एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, 11 11 फंदे हमने यहाँ पर उल्टे बना दिये हैं हम दो फंदे सीधे बनाएंगे फिर एक फंदा उल्टा बनेंगे फिर दो फंदे सीधे बनाएंगे फिर हम यह बाकी बचे हुए फंदे इनको भी उल्टा बनेंगे एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, सीधी साइट से अब सीधी सैड में सुरू में हमारे हैं 1, 2, 3, 4, 5, 6 छे पंदे हम सीधे बंबेंगे 2, 3, 4, 5, 6 6 पंदे सीधे बनाने के पास जाली बनाएंगे तो धागा अपनी तरफ करके सीधा फंदा बनते हुए जाली बनाएंगे एक सीधा फंदा बनगे हमारा दो उल्टे बनाएंगे, नहीं सुरी एक उल्टा बनाएंगे, दागा पीछे करेंगे, और फिर से फंदों को ट्विस्ट करेंगे, तीन फंदों का हम एक फंदा बनाएंगे, तीन फंदों का एक फंदा भागा अपनी तरफ, एक फंदा उल्टा, एक फंदा सीधा फिर जाली बनाएंगे, इस तरह से, और यह यहां तक हमें जाली तक सीधे बने ही सारे पुंदेरे हैं, तो दो, तीन, चार, पाँच, छे, साथ, आठ, नो, नो फंदे हमने सीधे बना दियें, फिर से हम जाली बनाएंगे, और एक फंदा हम सीधा बनेंगे, तागा अपनी तरफ, एक फंदा उल्टा बनेंगे, तागा पीछे करेंगे, इन दो फंदों को ट्विस्ट करेंगे, और तीन पंदों का हम एक फंदा बनाएंगे, दागा अपनी तरफ, एक फंदा उल्टा बनेंगे, फिर एक फंदा सीधा बनेंगे, दागा अपनी तरफ करेंगे, और एक जाली बनाएंगे अब हम, तो जाली बना दियें, एक फंदा सीधा बन लिया, बाकी बच्चे हुए हमारे पांच फंदे इनको भी हम सीधा बुनेंगे साइड में छे फंदे हमारे सीधे है उल्टी साइड से जैसा है इसको वैसे ही बुनना है दो तीन चार पांच छे साइड आठ फंदे सीधे उल्टे बुन लिए हमने आठ फंदे बनाने के बाद धागा बीचे करेंगे और एक फंदा हम सीधा बनेंगे फिर एक फंदा उल्टा बनेंगे फिर से एक फंदा सीधा बनेंगे अब हम एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस ग्यारे बारे तेरे तेरे फंदे हमने उल्टे बना दिया यहां पर दागा पीचे करेंगे एक फंदा सीधा बनेंगे एक फंदा उल्टा बनेंगे हम दागा पीचे करेंगे एक फंदा फिर से सीधा बनेंगे बचेवे फंदे हमारे इनको सब हम उल्टा बनेंगे एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, आठ, आठ बंदेते हैं, हमने उनको से कोल्टा बंदिया हैं, देखें, सीडी साइड आ गए हैं, यह हमारी ग्यार भी सल आई है, सीडी साइड से, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, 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 सीधे बनाने के बाद, हम जाली बनाएंगे, तो दागा अपनी तरफ करेंगे, और इस फंदेगों सीधा बोनेंगे, अब देखें, इन तीन फंदों को फुर से, एक बनाएंगे, तीन फंदों का एक बना लिया, अपन एक बना और सीधा बोनेंगे, अब हम जाली बनाएंगे एक फंदा सीधा बोनने के बाद, इस तरह से जाली बना दी, बाकी बच्चे हुए हमारी फंदे हैं, इनको हम सीधा बोनेंगे, तो एक फंदा हमने बुन लिया है, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नौ, दस, ग्यारे, अब हमारे बीच में ग्यारे फंदे हो गए हैं, फिर से हम जाली बनाएंगे, ये सीधा फंदा बुनते हुए, फिर से हम तीन फंदों का एक फंदा करेंगे, तो इसको ट्विस्ट करेंगे हम, फिर से एक फंदा सीधा बुनेंगे, भागा अपनी तरफ और जाली बनाएंगे हम, एक फंदा सीधा बुनते हुए, तो एक फंदा में सीधा बुन लिया है, दो, तीन, चार, पांच, छे, नग आपनी तरफ करेंगे उल्टी साइड आगा है हम उल्टी साइड से जो फंदा जैसा है वैसे ही बुनना है दो यह उल्टे बना रहे हैं तीन चार पाँच छै साथ आठ नौ दस यह 12 साइड से पूरी ही उल्टी बने जाती है तो इसको पूरा उल्टा बनेंगे इसमें कोई फंदा सीधा नहीं बना जाएगा उल्टी साइड से पूरी सलाई को हम उल्टा ही बनेंगे कि 12 जितनी जो बारा स्लाय तहीं अभी तक सबस्क्राइब ही यही आपको ऊपर भी पैटर रिपीट फड़ से पैटर अपना रिपीट करना है आप ऊपर इस तरह से बनाते हुए चले जाएंगे देखिए यह हमारा डिजाइन बनकर कम्प्लीट हो गया आप इसके उपर फर्स्ट सलाई से फिर से ही रिप्लीट करेंगे और आपका यह डिजाइन बनकर कम्प्लीट हो जाएगा